Chemistry Academy स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन ये है कि how to identify strong acid. आपको ना कुछ एसिड दिए गए और आपसे पूछा जाता है कि बताएं इनका एसिडिटी ऑर्डर क्या है, इनमें से Strong Acid कौन सा है, तो आप किस तरह आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसके लिए आपने दो तीन पॉइंट बस ध्यान में रखने। पहला पॉइंट ये है कि कहता है कि acidity increase with increasing positive charge. यहाँ पे देखिए तीन मॉलिक्यूल आपको दिए गए, एक ओ एच नेगेटिव, एक वाटर मॉलिक्यूल है और एक एच थ्री ओ पॉजिटिव है। और तीनों में से पूछा जाए जी बताएं कि इसकी एसिडिटी ज़्यादा है, तो आपने ज़हन में रखना है कि पॉइंट ये है कि जैसे जैसे पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज होता है वैसे वैसे एसिडिटी इंक्रीज होती है। इसका मतलब जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है उसकी एसिडिटी सबसे कम, और जिसका न्यूट्रल है उसकी एसिडिटी उससे ज़्यादा होगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। और सबसे ज़्यादा एसिडिटी किसकी होगी, जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा। तो इन तीनों में से देखा जाए तो जो एच थ्री ओ पॉजिटिव है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, तो इसलिए एच थ्री ओ की एसिडिटी इंक्रीज होती है। इसलिए हम लोगों ने ये एरो का साइन लगाया कि left to right acidity increase हो रही है। सेम पॉइंट हम लोग और अप्लाई करते हैं कि यहाँ पर फिर से तीन मॉलिक्यूल है, एक एन एच टू नेगेटिव है, एक एन एच थ्री न्यूट्रल है और एक एन एच फोर पॉजिटिव है। जो नेगेटिव होगा उसकी एसिडिटी सबसे कम, ठीक है, उसके बाद उससे ज़्यादा किसकी होगी, न्यूट्रल वाले की, और उससे भी ज़्यादा किसकी होगी, जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा। बात की समझ आ गई। तो ये पहला पॉइंट था कि जैसे जैसे पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज होता है वैसे वैसे एसिडिटी इंक्रीज होती है। उसके बाद दूसरा आपने पॉइंट ज़हन में रखना है कि जैसे जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होती है, जैसे जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होती है वैसे वैसे एसिडिटी भी इंक्रीज होती है। यहाँ पर देखा जाए तो सी एच फोर है, एन एच थ्री है, एच टू ओ है, एच एफ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कार्बन है, यहाँ पर नाइट्रोजन है, यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पर फ्लोरीन है। तो इन चारों में से देखा जाए तो फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है, तो इसकी एसिडिटी भी सबसे ज़्यादा होगी। सबसे Strong Acid कौन सा होगा इन चारों में से, एच एफ सबसे स्ट्रॉन्ग होगा। क्योंकि हमने पढ़ा है कि लेफ्ट टू राइट जब हम जाते हैं तो एसिडिटी इंक्रीज होती है, किस वजह से, क्योंकि left to right electronegativity increase होती है। लेकिन यहीं पर अगर देखा जाए टॉप टू बॉटम की बात की जाए ना, टॉप टू बॉटम, तो टॉप टू बॉटम में क्या आता है हमारे पास, देखिए ग्रुप सेवन की सेवनटीन की बात करें तो टॉप पे फ्लोरीन होता है, उसके नीचे क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर हमारे पास आता है आयोडीन। तो आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि टॉप टू बॉटम है ना, एसिडिटी जो होती है वो भी इंक्रीज होती है, टॉप टू बॉटम भी एसिडिटी इंक्रीज होती है by increasing size. Top to bottom जैसे जैसे आते हैं साइज जो होता है वो इंक्रीज होता है, साइज क्या होता है ज़्यादा होता है, तो जैसे जैसे साइज ज़्यादा होगा वैसे वैसे एसिडिटी भी ज़्यादा होगी। अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल देखें, पहले नंबर पे हमें दिया गया एच एफ दिया गया, एच सी एल दिया गया, एच बी आर दिया गया और एच आई। एच आई के अंदर देखा जाए तो आयोडीन का साइज सबसे ज़्यादा है, फ्लोरीन की निस्बत, क्लोरीन की निस्बत और ब्रोमीन की निस्बत आयोडीन का साइज ज़्यादा है, तो इसका मतलब एच आई की एसिडिटी सबसे ज़्यादा होगी। टॉप टू बॉटम जैसे जैसे साइज इंक्रीज होगा वैसे वैसे एसिडिटी भी इंक्रीज होगी। तो इस तरह का अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोगों ने ये पॉइंट ज़हन में रखना है कि ये एक ही ग्रुप के एलिमेंट।